Hello friends, myself Dr. Yogita Chandrakar, Assistant Professor, Department of Rog Nidan Evam Vikriti Vigyan. Today I am going to explain the UDARA ROGA NIDANAM in Madhav Nidan. उदर रोग का वर्णन माधव निदान में एक स्वतंत्र अध्याय के रूप में वर्णित है। उदर रोग अर्थात जो Annavaha Srotas की व्याधियाँ होती हैं, उनमें उनके जो मूल हैं, उनमें जो मतलब जो जो ऑर्गन्स होते हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते हैं, जो कोष्ठ उसमें इन्वॉल्व होते हैं, उसमें जो रोग होता है उसे उदर रोग निदानम कहा गया है। जैसे अगर हम सर्वप्रथम देखते हैं कि निदान, रोगा सर्वे अपि मंदे अग्नौ सुतराम उदराणि च अजीर्णान मलिनैश्च जायन्ते मल संचयात्। इसमें कहा है कि रोगा सर्वे अपि मतलब संपूर्ण रोगों का मंदे अग्नौ सुतराम उदराणि च मतलब शरीर के जितने भी रोग होते हैं या फिर जो संपूर्ण रोग होते हैं वो विशेषतः उदर रोग अग्नि के मंद होने पर होते हैं। और इसके साथ में अजीर्ण मलिन अन्न मतलब कि अजीर्ण से मतलब अपक्व अन्न रस से अग्निमांद्य होगा और अजीर्ण की कंडीशन होती है, एवं मलिन अन्न मतलब कि जो गंदे अन्न होते हैं उससे, एवं मल के संचय होने से उत्पन्न होते हैं। अर्थात कि जो मंदाग्नि होती है या अग्नि का मंद होना होता है, यही मेन उदर रोगों का कारण होता है। और इसके साथ में जो एसोसिएट और अदर फैक्टर होते हैं लाइक अजीर्ण, गंदा अन्न एवं मल का संचय होना, ये सारे जो होते हैं वो उदर रोग को उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। Then हम देखते हैं संप्राप्ति। रुद्धवा स्वेद आम्बुवाहिनी दोषाः स्रोतांसि संचिताः प्राणाग्न्यपानय संदूष्य जनयंत्र उदरम नृणाम। चरक चिकित्सा में कहा है कि रुद्धवा स्वेद अम्बुवाहिनी मतलब कि स्वेद वह स्रोतस एवं अम्बुवह उदक वह स्रोतस, इनके रुद्ध हो जाने से, उनमें अवरोध हो जाने से दोषा स्रोतांसी संचिता, दोष जो होते हैं वो इन स्रोतसों में संचित हो जाते हैं और संचित होकर प्राण अग्नि अपान मतलब कि प्राणवायु को, अपान वायु को एवं अग्नि को अर्थात जठराग्नि को दूषित करते हैं और दूषित करके जनयंत्र उदरम नृणाम उदर रोग को उत्पन्न करते हैं। अर्थात दो स्रोतस का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, स्वेदवाही स्रोतस एवं जलवाही उदकवाही स्रोतस, इसमें अवरोध उत्पन्न हुआ एवं दो वायु और अग्नि, प्राणवायु, अपान वायु एंड जठराग्नि, ये विकृत हुए और इसके पश्चात ही उदर रोग की उत्पत्ति होती है। इसके बाद हम देखते हैं उदर रोग के सामान्य लक्षण। आधमानम गमने असक्तिर्दौर्बल्यम दुर्बलाग्निता सोतः सदनम अंगानाम संगो वात पुरुषयो दाहस्तंद्रा च सर्वेषु जठरेषु भवन्ति ही।
इसमें है जैसे उदर रोग होते हैं उसमें पहला आधमान, मतलब पेट में जो होती है वो वायु के हो जाने के कारण उसका फूलना, भर जाने के कारण। दूसरा है गमने अशक्ति, चलने फिरने में असमर्थता, नहीं चल फिर पाएगा। दौर्बल्यम, दुर्बलता। दुर्बलाग्नि मतलब जो जठराग्नि होती है उसमें भी दुर्बल, उसका क्षीण होना। सोथा, शरीर में सूजन। सदनम अंगानाम मतलब कि अंगों में सदन या शिथिलता। संगो वात पुरुषयो मतलब वात एवं पुरुष मतलब वायु और मल का अवरोध होना। दाह एवं तंद्रा, ये सारे सामान्य लक्षण जो होते हैं वे उदर रोग में हमें देखने को मिलते हैं। इसके पश्चात भेद। भेद में बोला है पृथक दोषैः समस्तैश्च प्लीहबद्ध छतोदकैः संभवत्य उदराणाम अष्टौ तेषां लिंगम पृथक शृणु। सुश्रुत ने भी उदर के रोगों के आठ भेद कहे हैं, साथ में चरक ने भी इसके आठ भेद कहे हैं। जब हम इसमें जो सामान्य विकारों की बात करते हैं तो चरक ने यहाँ पे उदर रोग के आठ प्रकार होते हैं ऐसा कहा है और ऐसा ही सेम सुश्रुत ने भी कहा है, परंतु उन्होंने इनके जो नाम होते हैं उसके जो पर्याय होते हैं उसमें थोड़ी सी भिन्नता बताई है। जैसे यहाँ पे बोला है पृथक दोष है मतलब वात पित्त एवं कफ, समस्त सन्निपातज, प्लीह प्लीहोदर, बद्ध बद्ध गुदोदर, छतोदक मतलब छतोदर, और साथ में है उदकै मतलब कि जलोदर। इस प्रकार से जो आठ भेद होते हैं वो उदर रोग के कहे गए हैं और ये जो होते हैं इनके लक्षण भी पृथक पृथक होते हैं। इसके पश्चात विमर्श में हम देखते हैं कि सन्निपातोदर जो होता है उसका दूसरा नाम सुश्रुत ने दुस्योदर भी कहा है, क्योंकि और साथ में जो प्लीहोदर होता है और यकृत दाल्योदर होता है, इन दोनों का सेम ट्रीटमेंट है, सेम इनके लक्षण है, इसलिए एक साथ ही इनका ग्रहण कर दिया गया है। जो छतोदर होता है जो कि छत होने से हो रहा है, इसलिए इसका दूसरा नाम परिश्रावी उदर भी कहा गया है। इसके पश्चात हम सर्वप्रथम देखते हैं वातोदर। वातोदर लक्षणानि निरूपयति। इसमें बोला है तत्र वातोदरे सोथः पाणिपानाम अभिकुक्षिषु कुक्षि पार्श्वोदर कटी पृष्ठरुक पर्व भेदनम शुष्क कासो अंगमर्दो अधोगुरुता मल संग्रह श्यावारुणत्वगादित्वं कस्माद् दुधिहाशवत् स तोद्भेद उदरम तनु कृष्ण शिराततम आधमात वृत्तिवत् शब्दमाहातं प्रकरोति च वायुशास्त्र सरुक शब्दो विचरेत्स सर्वतो गति। इसमें बोला है जो वातोदर होते हैं उसमें पहले तो सोत होना, उसके पश्चात पानी हाथ में, पान पैर और कुक्षी, इसमें भी सोत होगा, एवं कुक्षी पार्श्व उदर कटी मतलब कि जो कुक्षी में है एवं पार्श्व में है, उदर में है, कटी प्रदेश है, पृष्ठ प्रदेश है, इसमें रुक रुजा का होना एवं पर्व भेद का होना। शुष्क कास रहता है, अंग मर्द मतलब अंगों में पीड़ा रहेगी, और जो अधोगुरुता मतलब शरीर के जो अधोभाग हैं उसमें गुरुता रहती है, मल का संग्रह हो जाता है अर्थात क्योंकि अपान वायु दूषित है।
श्याव और अरुण वर्ण का त्वग, मतलब जो त्वचा होती है वो, मतलब उदर प्रदेश की जो त्वचा होती है वो हमें श्याव और अरुण वर्ण की, गुलाबी या नीली भी दिखाई देगी। और ये जो होती है वो जो होती है वो आ, मतलब क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पे जो होती है वो दोष होते हैं, वो दूषित होते हैं और इसके कारण ही ऐसा वहाँ पे दिखाई देता है। सतोद भेद उदरम, और इसके कारण तोद होगा, मतलब सुई के चुभने के समान पीड़ा होती है। और साथ में उसमें हमें तनु कृष्ण, मतलब कि पतली और काले कलर की जो सिराएँ होती है वो उदर प्रदेश में दिखाई देती है। इसके साथ में आधमाद द्वितीवत शब्द आहतम प्रकृति च, ये जो सबसे इम्पोर्टेंट लक्षण है इसमें कि जैसे जो मसक होती है, मतलब जी हम जब अंगुली ताड़न करते हैं, जब दोनों साइड से हाथों से उसको दबाकर टैप किया जाता है उदर प्रदेश को, तो वहाँ पे जो फूली हुई मसक होती है, मेढक होती है, उसके समान जो डिम डिम जैसी हमें ध्वनि वहाँ पे प्रतीत होती है। और वायु जो होती है इसके यहाँ पे दूषित होने के कारण या वायु के भरे होने के कारण यहाँ पे हमें शब्द के साथ में पीड़ा होती है और वायु का जो गमन होता है वो हमें वहाँ पे प्रतीत होता है। ये वातोदर के लक्षण कहे गए हैं। जब हम पित्तोदर को देखते हैं तो पित्तोदर में बोला गया है पित्तोदरे ज्वरो मूर्छा दाहस्त्रिट कटुकाश्यता भ्रमो अतिसारः पीतत्वं त्वगाद उदरम हरित पीतताम्र शिरानद्धम सस्वेदम सोष्म दह्यते धूमायते मृदु स्पर्शम क्षिप्रपाकम प्रदूष्यते। मतलब कि जो पित्तोदर होता है उसमें ज्वर, मूर्छा, दाह का होना, प्यास लगना एवं कटुकाशता, मुख में कड़वा लगना, भ्रम होना, अतिसार, पितत्वम त्वगादुदरम, और जो त्वग प्रदेश होती है मतलब जो उदर की जो त्वचा होती है उसका पी, उसमें पीलापन एवं हरापन दिखाई देता है। एवं वहाँ पे जो सिराएँ होती है वो पीत एवं ताम्र वर्ण की दिखाई देती है। सस्वेद, स्वेद युक्त होती है एवं उष्मा युक्त होती है, मतलब वहाँ पे हमें गर्म प्रतीत होगा और वहाँ पे दाह भी होता है। धूमायते, धूम निकलने के समान वहाँ पे हमें जलन होता है। और यहाँ पे जो हैगा मृदु स्पर्शम, कि वो उसका जो स्पर्श होता है वो मृदु होता है, मतलब कि सॉफ्ट फील होता है। एवं क्षिप्रपाकम प्रदूषिते, और साथ में जो होता है उदर में दाह एवं पीड़ा भी मिलती है। इस प्रकार से जो स्पर्श में मृदु और शीघ्र पकने वाला ये जो सारे उदर रोग होते हैं वो अंतिम रूप में जलोदर में ही परिणत हो जाते हैं। इसके पश्चात है श्लेष्मोदर। श्लेष्मोदर में बोला है श्लेष्मोदरे अंग सदनम स्वापः सवतु गौरवम निद्रोत्क्लेशो अरुचि श्वासकासः शुक्लत्वम आदिता उदरम स्तिमितम सनिग्धम शुक्लराजी तप्तम महत चिराभिवृद्धम कठिनम स्थित स्पर्शम गुरु स्थिरम। अर्थात कि श्लेष्मोदर में है पहला अंग सदन, मतलब अंगों में शिथिलता, स्वापह, स्वापह का मतलब होता है कि यहाँ पे संज्ञा का नाश होना, स्वतु गौरवम मतलब सोत होना एवं गौरव भारीपन होना, निद्रोत्क्लेशो, निद्रा होना, उत्क्लेश होना मतलब वमन जैसा प्रतीत होना, अरुचि, श्वास, कास एवं पूरा जो वो प्रदेश होता है वो शुक्लत्व मतलब कि वहाँ पे सफ़ेद वर्ण का दिखाई देगा। उधर स्तिमितम, पूरा गीला हो गया है ऐसा दिखाई, ऐसा हमको ऐसा लगेगा उसे। एंड साथ में इसमें है सनिग्धम, और जो होती है वो वहाँ पे स्निग्ध भी प्रतीत होगा। और शुक्ल राजी, यहाँ पे जो उधर में जो सिराएँ होती है वो शुक्ल वर्ण की उसमें दिखाई देती हैं। चिराभिवृद्धम कठिनम, ये धीरे धीरे बढ़ती है और कठिन होती है और इसका स्पर्श जो होता है वो शीत होता है और साथ में गुरु एवं स्थिर होती है। तो ये सारे जो लक्षण होते हैं वो हमें श्लेष्मोदर में देखने को मिलते हैं। इसके पश्चात सन्निपातोदर। सन्निपातोदर नाम से ही स्पष्ट है कि इसमें जो वातज, पित्तज, कफज तीनों दोषों के लक्षण एक साथ मिलते हैं। तो इसमें कहा गया है स्त्रियों अन्नपानम नख लोम मूत्र विड आर्त वैयुक्त साधुवृत्ता यस्मै प्रयच्छन्तर्यो गराश्च दुष्टाम्बु दूषी विष सेवनाद्वा तेनाशु रक्तम कुपिताश्च दोषा कुर्युः सुघोरम जठरम त्रिलिंगम तच्छितवाते भृश दुर्दिनो च विशेषतः कुप्यति दह्यते च। स चारु चातुरो मुह्यति ही प्रशक्तं पाण्डुकृश शुष्यति तृष्णया च दुस्योदरम कृतितम एव देव। मतलब कि मेनली इसमें जो सन्निपातज में बोला है स्त्री अन्नपान, मतलब कि अगर स्त्रियां होती है या फिर जो दुष्चरित्र स्त्रियां होती है वो अगर खाने में नख, लोम, मूत्र, मल इस टाइप की चीज़ों को मिला देती है और साथ में गर विष, मतलब कि ऐसे विष जो कि धीरे धीरे मंद विष होते हैं, जो धीरे धीरे जो होते हैं वो विष को बढ़ाते हैं या फिर हानि पहुंचाते हैं, ऐसे विष और साथ में दुष्ट अम्बु की जो मतलब मलिन जो अन्न होते हैं, अन्नपान होते हैं, उनका सेवन करा दें, दूसरी विष का सेवन करा दें, तो ये जो होते हैं वो हमारे रक्त को कुपित करते हैं और रक्त को पित कुपित करके जो जठर प्रदेश होते हैं, उदर प्रदेश होते हैं, उसको बहुत ही घोर एवं बहुत से लक्षणों को उत्पन्न करते हैं। और अर्थात इसमें जो उदर की सिराएँ होती है वो भिन्न भिन्न हमें रंग की दिखाई देगी, भिन्न भिन्न कलर के दिखेंगे और साथ में जो यहाँ पे त्वचा होता है उसका रंग भी भिन्न भिन्न प्रतीत होगा। एवं जो होता है मतलब शीतवाते, मतलब कि जब ठंडा होता है और साथ में दुर्दिन होता है, इस समय जो होते हैं मेनली इसमें हम दोष जो होते हैं कुपित होते हैं और शरीर में दाह को उत्पन्न करते हैं। तो इस प्रकार से ये जो चारों होते हैं जैसे कि वातज, पित्तज, कफज एवं सन्निपातज, ये सारे जो होते हैं इसमें मेनली ये सारे लक्षण देखने को मिलते हैं। और साथ में इसमें पांडुवर्ण, कृशता एवं शुष्कता, मतलब कि वो शुष्क भी रहेगा, तृष्णा भी होगी, कृश भी रहेगा एवं पांडुवर्ण का पूरा दिखाई देगा। तो ये जो होता है वो दुष्योदर भी कहा गया है। जैसे हमने देखा था कि सन्निपातज को दुष्योदर भी कह दिया गया है। तो ये सारे लक्षण जो होते हैं हमें सन्निपातज उदर रोग में देखने को मिलते हैं।
इसके पश्चात है प्लीहोदर। प्लीहोदर में बोला है प्लीहोदरम कीर्तयतो निबोधम विदाह्य अभिसंधिर तस्य जंतो प्रदुष्टम अत्यर्थम अश्रिक कफस्य प्लीहा अभिवृद्धि कुरुत प्रविद्धो प्लीहोत मेतत् जठरम वदन्ति। तद्वाम पार्श्वे परिवृद्धमेति विशेषतः सीदति चातुरन्न मंदज्वराग्नि कफ पित्तलिंगैर उपद्रुत क्षीण बलो अति पांडु। इसमें बोला है कि जब विदाही अन्न भोजन का सेवन करना है, अभिसंधि का सेवन करना है, तो इसका सेवन करने से रक्त, अश्रिक एवं कफ दोनों दूषित होते हैं। मतलब रक्त और कफ दूषित होंगे और ये दूषित होकर प्लीहा की अभिवृद्धि करते हैं। और प्लीहा की अभिवृद्धि होने से जो जठर प्रदेश में क्या होती है, प्लीहा की वृद्धि होने लगती है और ये जो होती है मतलब कि वाम पार्श्व में होती है, मतलब नाभि के वाम पार्श्व में, मतलब कि लेफ्ट साइड में इसकी वृद्धि होती है और इसके लक्षण हमें इसी स्थान पे दिखाई देते हैं। और मंद ज्वर अग्नि, इसके साथ में हमें मंद ज्वर और अग्नि भी यहाँ पे देखने को मिलता है। और साथ में ये कफ और जो पित्त होते हैं इन दोनों के लक्षण इसमें देखने को मिलते हैं। और बल जो होता है वो क्षीण होता है। और अति पांडु अर्थात कि श्वेत, श्वेत को लिए पीलापन ऐसा जो होता है वहाँ पे दिखाई देता है। जैसे कि कहा है इसमें कि विदाही और अभिसंधि पदार्थों का सेवन करने से रक्त और कफ दूषित हुआ, और रक्त और कफ दूषित हुआ चूँकि प्लीहा बाईं ओर है तो बाईं ओर ही मेनली हमको देखने को मिलता है। और साथ में मंदज्वर और मंदाग्नि भी देखने को मिलती है। कफ और पित्त के लक्षण और उपद्रव भी मिलते हैं और रोगी का बल जो होता है वो क्षीण हो जाता है और वर्ण जो होता है वो मतलब पीत वर्ण का, अति पांडु वर्ण का होता है। इसके पश्चात यकृत दाल्योदर। यकृत दाल्योदर जो होता है ये जो होता है सिर्फ इसमें इतना ही डिफरेंस है कि जो प्लीहोदर होता है वो अगर वाम पार्श्व में है तो यकृत दाल्योदर जो होता है वो दक्षिण पार्श्व में रहेगा। इसके अलावा इसके जो लक्षण होते हैं वो सेम प्लीहोदर के समान ही समझना चाहिए। इसके पश्चात रिलेशन कि प्लीहोदर और यकृत दाल्योदर में क्या दोष संबंध है, तो इसमें कहा गया है उदावर्त रुजा नाम है, है मोह त्रिट दहन ज्वरय गौरवा रुचि काठिन्य विद्या तत्र मलान क्रमात्। इसमें उदावर्त रुजा का होना और मोह मूर्छा का होना, अनाह का होना एवं ये सभी जो लक्षण होते हैं वो वातज के हैं। और अगर तृष्णा हो रही है, दाह हो रहा है, मोह हो रहा है, ज्वर है, ये लक्षण हमें देखने को मिलते हैं पित्तज के। और गौरव, अरुचि, कठिनता ये देखने को मिलते हैं जो होते हैं वो किसके, कफ के हुए। तो ये तीन अलग अलग वातज, पित्तज और कफज तीन लक्षण जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं और ये मेनली देखने को मिलते हैं यकृत दाल्योदर में। तो इसका दोष संबंध से ही हम इसमें प्लीहोदर यकृत दाल्योदर को बता सकते हैं कि इसमें वातज, पित्तज, कफज के लक्षण में क्या डिफ्रेंसिएशन है। देन आफ्टर है यहाँ पे बद्ध गुदोदर। बद्ध गुदोदर में बोला है यस्या आंत्रम अन्य रूपलेपी भिर्वा बालाश्म भिर्वा पिहितम यथावत संचीयते तस्य मलः दोष दोषः शनैः शनैः सकरवच्च नाड्यां निरुध्यते तस्य गुदे पुरुषं निरेति कृच्छादपि पल्पम हृन्नाभि मध्ये परिवृद्धिमेति तस्योदरम बद्ध गुदम वदन्ति। इसमें बोला है कि मतलब कि जो बद्ध गुदोदर यश्यान आंत्र अन्न, मतलब आंत्र में अन्न के कारण, बाल अश्म कंकड़ के कारण जो होती है वो उदर प्रदेश होती है, या फिर उसकी जो आ, मतलब वॉल होती है, उनकी दीवारें होती है, वो जो होती है वो फट जाती है, उसमें छिद्र होने लगता है। तो यहाँ पे जो होता है मल और दोष होते हैं वो धीरे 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 संचित हो जाते हैं और संचित होकर वहाँ पे उस उसको जो होते हैं वो दूषित कर देते हैं और इसके कारण निरुद्धते गुदो गुदे पुरुषम, तो गुद प्रदेश में भी पुरुष नहीं जा पाएगा, उसका भी निरुद्ध हो जाएगा और धीरे धीरे मात्रा में जो होते हैं वो इस उदर प्रदेश में आकर जो होते हैं वो संचित हो जाते हैं और हृदय और नाभि के बीच में इसमें वृद्धि होती है। वृद्धि कहाँ पे हो रही है? हृदय नाभि मध्य परिवृद्धम, हृदय और नाभि के बीच में इसमें वृद्धि होती है, तो इसे बद्ध गुदोदर कहा गया है। अर्थात जिसमें आंत्र पिच्छिल अन्न का और कंकड़ वंकड़ को उसके कारण अवरुद्ध होती है, तो अंत्र में जो होती है वो उसकी जो नली होती है उसमें कूड़े के समान में दोष धीरे धीरे एकत्रित हो गए और वो एकत्रित हो गए, उसके आंत्र में जो होती है वो मल अवरुद्ध हुई है, वो कठिनाई से थोड़ा थोड़ा निकलता है और हृदय और नाभि के मध्य में उदर फूल जाता है, तो उसे बद्ध गुदोदर कहा गया है। इसके पश्चात है परिश्रावोदर। परिश्रावोदर में है शल्यम तथा अन्नोपहितम यद अंतरम भुक्तम भिन्नत्यागतम अन्यथा वा तस्मात् श्रुतो अंतराशलिल प्रकाशः श्रावः स्त्रवेद्यो गुदतस्तु भूयः नाभिरधश्चोदम इति वृद्धिं निश्चिते दाल्यति च अतिमात्रम एतत् परिश्रावोदरम प्रदिष्टम। मतलब कि इसमें परिश्राव मतलब श्राव होना, कि कहीं पे कुछ कट गया है, वहाँ पे कुछ होल्स हो गए हैं, उसके कारण वहाँ पे छत हो रहा है, कुछ स्त्राव हो रहा है, तो ये परिश्रावोदर। तो इसमें बोला है कि शल्य के कारण, शल्य अर्थात कि कुछ अगर कुछ ऐसे मतलब जो जो कंकड़ थे उसके जगह पे शल्य, मतलब कि ऐसे चीज़ें जो कि किसी चीज़ को इरोड कर सकती है, पेनिट्रेट कर सकती है। इसके कारण अन्न के साथ में अगर कोई ग्रहण किया गया शल्य होता है, वो अगर आंत्र की दीवार को यद यद अंतरम भुक्तम, आंत्र की दीवार को भिन्नित कर देता है, मतलब उसको छेद देता है, तो इसमें तस्मात् श्रुतो उसमें श्राव होने लगता है और उसका जो श्राव होता है आंत्र का वो सलिल प्रकाश, मतलब कि जो होता है वो जल के समान स्त्राव जो होता है वहाँ से निकलने लगता है। और ये जो जल के समान स्त्राव होता है वो नाभिर अधोशुद्रम, नाभि के नीचे इसकी वृद्धि होती है, तो नाभि के नीचे इसकी वृद्धि होती है और साथ में निस्तृते सुई के चुभने के समान पीड़ा, दाल्यति कुछ दबा रहे हैं इसके समान पीड़ा होने लगती है। तो ये सभी जो होते हैं वो परिश्रावोदर कहे जाते हैं। मतलब मेनली ये जो हो रहा है नाभि के निम्न प्रदेश में हो रहा है, नाभि के पार्श्व में जो हो रहा है, वाम पार्श्व में हो रहा था वो प्लीहोदर, दक्षिण पार्श्व में हो रहा था वो यकृत दाल्योदर, हृदय और नाभि के बीच में हो रहा था वो बद्ध गुदोदर, और नाभि के निम्न प्रदेश में जो हो रहा है वो जो है वो परिश्रावोदर। तो इस प्रकार से जो इसके स्थान होते हैं वो अलग अलग कहे गए हैं, लेकिन आंत्र में छिद्र होकर एक सलिल प्रकाश के समान जो स्त्राव होता है वो हमें परिस्रावोदर में ही देखने को मिलता है। इसके पश्चात हम देखते हैं जलोदर, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारे जो उदर रोग होते हैं वो लास्ट में जलोदर में ही परिवर्तित होते हैं। जलोदर को दकोदर भी कहा गया है। तो यहाँ पे बोला गया है, यह स्नेह पीतो अप्य अनुवासितो वावांतो विरिक्तो अप्य तत्वा निरुड़ पिबेत जलम शीतलम आशु तस्य स्रोतांसि दुष्यन्ति ही तद्वहानि। स्नेहोपलिप्ते लिप्तेष्व अथवा अपि तेषु दकोदरम पूर्ववद अभ्युपैति। स्निग्धं महत् परिवृत्तनाभि समाततं पूर्वम् इवाम्बुना च यथा धृति क्षुभ्यति कंप्यते च शब्दायते च अपि दकोदरम तत्। मतलब कि स्नेह पीतम, स्नेहपान करना, किसके पश्चात करना, अनुवासन एवं जो अन्य वमन विरेचन इतने जो कर्म होते हैं, वमन विरेचन अनुवासन निरूह, इसके पश्चात अगर संसर्जन कर्म नहीं हुआ है और उसके नहीं होने पर भी आपने स्नेहपान का सेवन कर दिया, बहुत अधिक ठंडा जल पी दिया, तो ये जो स्रोतस होते हैं वो दूषित हो जाते हैं और दूषित होने के कारण स्नेह लिप्ते अथवा मशु, मतलब कि ये जलोदर जो होते हैं उसको उत्पन्न करते हैं और इसके कारण जो उदर होता है वो बहुत ही स्निग्ध होता है, बहुत ही चिकना हो जाता है, कुछ उसमें स्नेह स्निग्धता का लेप कर दिया गया है ऐसा प्रतीत होता है। और साथ में महतत्व परिवृत्त नाभि, और यहाँ पे जो होता है उदर होता है वो फूल जाता है, बड़ा हो जाता है और नाभि जो होती है वो बाहर की ओर उठी हुई प्रतीत होती है और इसमें जो होती है अम्बू जो होती है पूरी तरह से भरी हुई है ऐसा दिखता है, क्योंकि इसमें अम्बू जो होता है वो पूरी तरह से भर जाता है। जैसे कि ये लगता है यथाधृति क्षुभ्यति कंप्यते, जो जल से भरी हुई जो मसक होती है, जल से भरी हुई जो मसक होती है उसमें जिस प्रकार से क्षोभ, कंपन, ध्वनि ऐसी होती है, वैसे ही जलोदर में भी सारा लक्षण हमको देखने को मिलते हैं। मतलब कि जो अगर मसक के भरने के बाद उसमें जो भी क्षोभ होगा, वो उसमें जो वाइब्रेशन या जो ध्वनि ध्वनि हमको दिखती है वो सारी ध्वनि हमको जलोदर में भी देखने को मिलती है। इसमें सिर्फ इतना ये है कि स्नेहपान अनुवासन वस्ती वमन विरेचन निरूह के पश्चात हो रहा है, तो ये जो उदर होते हैं वो ये स्नेह के लिप्त होने के कारण ही छिद्रोदर के समान जो उदरावरण कला होती है उसमें जल का संचय हो जाता है और जलोदर की उत्पत्ति हो जाती है और उदर जो होता है वो हमें चिकना एवं बड़ा दिखाई देने लगता है और नाभि उल्टी पलट जाती है, तो इसे ही बोला गया है परिवृत्त नाभि। इसके पश्चात हम देखते हैं साध्या असाध्यता। अगर उदर रोग की साध्यता असाध्यता के बारे में बात करें तो इसमें बोला है जन्मनैर उदरम सर्वम प्रायः कृच्छतमम मतम, मतलब कि जन्म से ही जो उदर रोग होते हैं वो कृच्छ साध्य होते हैं।
बलिनस्तद जाताम्बु यत्न साध्यम नवोत्थितम, लेकिन जो बलवान व्यक्ति होते हैं उस और जो नए उदर रोग होते हैं वो साध्य हो सकते हैं। पक्षाद बद्ध गुद मतलब पंद्रह दिन के पश्चात बद्ध गुद जो होते हैं, सर्वजातोदकम मतलब कि जो जलोदर होते हैं, प्रायो भवत्य भावाय छिद्रांतम च उदर निर्माण, और साथ में जो छिद्रोदर होते हैं, ये सभी जो होते हैं वो क्या कहे गए हैं, असाध्य। अर्थात कि उत्पत्ति काल से जब जैसे ही अगर उदर रोग हुआ है किसी को तो उसे हमें कृच्छ साध्य की श्रेणी में ही रखेंगे। और उदरावरण गुहा में अगर जल संचय हो गया है मतलब जातोदक हुआ है, तो उसको तुरंत अगर हम ठीक करना चाहें नए में तो वो ठीक हो जाता है, परंतु जो बद्ध गुदोदर होता है वो पंद्रह दिन तक ठीक ना हो तो असाध्य है। जलोदर और परिश्राविदर भी प्रायः असाध्य होते हैं। इसके पश्चात चरक चिकित्सा स्थान में जो जलोदर होता है उसके दो भेद कहे गए हैं, अजातोदक एवं जातोदक। तो अब जब हम जातोदक के बारे में देखते हैं तो उसमें कहा गया है अजातोदक मतलब उसमें जो जल है वो कम है, तो अधिक शोथ ना हो, उदर रक्तिमा हो मतलब कि लाल दिखेगा, शब्द होता है, अधिक भारी अनुभव होता है, पेट में गुड़गुड़ाहट रहती है और जो सीरा जाल होते हैं वो दिखाई देते हैं, और वायु नाभि में विष्टम्भ करके बाहर की ओर वेग करके नष्ट हो जाए, मतलब कि ऐसा लगता है कि वायु जो होती है बाहर निकल जा रही है। एंड रोगी के हृदय, नाभि, वंक्षण, कटी और गुदा इसमें शूल होता है, तो और मल और वात जो होते हैं नहीं निकल पाते हैं, मतलब कि जो उदर प्रदेश होता है बहुत ही कठिन प्रतीत होता है, अग्नि मंद हो जाती है, मुख से लाला स्राव जो होती है वो विका विक, मतलब विकृत रहता है, उसका रस जो होगा वो कटुक लगेगा, मूत्र भी कम होगा, पूरी भी कठिन एवं बंधा हुआ होगा, मतलब पूरे शरीर में हम देख रहे हैं कि जो कोष्ठ होते हैं उसमें जो होते हैं जो वात वात सॉरी जो जल होता है वो कम हो जा रहा है, तब इसे अजातोदक उदर रोग कहा गया है। जातोदक में जो होगा वही हो जाएगा, कुक्षी की अत्यधिक वृद्धि होगी, सिराएं छिप जाएंगी क्योंकि जल से पूर्ण हो गया है, उदर भी जल से भर जाता है, और मसक के समान इसमें क्षोभ होता है, स्पर्श में चिकनाहट होती है और मृदुता होती है, मतलब कि सारे जो जल आर्द्रता रहेगी वो हमें जलातोदक में दिखाई दे रही है बट अजातोदक में दिखाई नहीं दे रही थी। तो जो छिद्रोदर और बद्धोदर होते हैं वो साधारणतः औसत चिकित्सा से ठीक नहीं होते, इसमें जो होती है शल्य चिकित्सा करनी पड़ती है। वैसे ही जलोदर जो होती है वो औषधि चिकित्सा से भी ठीक हो जाता है। छः मास तक केवल दुग्ध आहार का अगर सेवन कराते हैं, वो भी अगर उष्ट्र दुग्ध हो तो सर्वश्रेष्ठ है, तो ये जो होती है वो इससे ठीक हो सकती है। लेकिन जल का अधिक संचय होने पर हृदय और फुसफुस में भी दबाव अधिक पड़ने लगता है, इसलिए शस्त्रकर्म का विधान जो होता है वो चरक ने भी बताया है। इसके पश्चात हम देखते हैं असाध्य लक्षण। अगर हम असाध्य लक्षण की बात करें कि उदर रोग किस कंडीशन में असाध्य होते हैं, तो इसमें कहा गया है सुनाक्षम कुटिलो कुटिल उपस्थ उपस्थुम उपक्लित्रत तनु त्वचम बलशोणित मांसाग्नि परिक्षीणम च वर्जयेत पार्श्वभंगान्न विद अन्न विद्वेष शोथा अतिसार पीड़ितम विरिक्तम च प्योद्राणि उदृणम पूर्वमाणम विवर्जयेत। मतलब इसमें कहा गया है कि जिसकी आंखें सून अक्षम, आंखें सूज गई हो, कुटिल उपस्थ, उपस्थ अर्थात कि जिसकी मूत्रेंद्रिय होती है वो टेढ़ी हो गई हो, त्वचा जो होती है वो उपक्लित तनु त्वचा मतलब बहुत ही पतली हो गई हो और क्लीनता गीली हो गई हो, और जिस रोगी का बल रक्त, मांस, अग्नि क्षीण हो गई हो, इनका त्याग कर देना चाहिए। इसके साथ में जिसको पार्श्वशूल होता है, जिसके अंग जो होते हैं वो उसमें बहुत ही पीड़ा हो रही हो, जिसे अरुचि हो गई हो, शोथ हो रहा हो, अतिसार से पीड़ित हो, ऐसे भी जो उदर रोग वाले होते हैं उनको भी हमें यहाँ पे त्याग कर देना चाहिए, इनकी चिकित्सा नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये असाध्यता की श्रेणी में आते हैं। तो इस प्रकार से हमने देखा कि सारे जो होते हैं उदर रोग वो लास्ट में जलोदर में परिणित हो गए और धीरे धीरे ये जो होते हैं वो असाध्यता को प्राप्त करते हैं, मतलब पूरी तरह से कभी ठीक नहीं होते, कृच्छ साध्य की श्रेणी में कहा गया है। तो उदर रोग के आठ भेद और इसमें से जो सभी भेद होते हैं वो लास्ट में जलोदर में परिणित हो जाते हैं, परंतु बद्ध गुदोदर, क्षतोदर, परिश्रावोदर जो होते हैं इनके जो कारण, निदान और संप्राप्ति है वो थोड़े से इनसे भिन्न होते हैं। तो इस प्रकार से उदर रोग का मेन कारण था यहाँ पे मंदाग्नि और साथ में इनके मेन लक्षण थे उदर उत्सेध, क्योंकि उसमें उदर जो होता है वो फूला हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये सारी चीज़ें हम उदर रोग में देखें और उदर रोग के बारे में जाना। और इसमें जो जलोदर होता है उसमें सिर्फ उसमें जो कि जो जातोदक कंडीशन होती है उसको हम एसाइटिस से कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन सारे जो उदर रोग होते हैं वो अलग इंटर इंटेस्टाइनल जो अदर पेनिट्रेशन है, इरोशंस हैं, या फिर कोई अगर ट्रॉमा है, इंजरी है, तो इसके कारण होती है ये कंडीशंस भी इसमें हमें मिल सकती है। Thank you, thank you for listening.